बिहार में जाति जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक करने के बाद अब महागठबंधन बड़े वोट बैंक को साधने में जुट गया है। Nitish Kumar ने अल्पसंख्यक समाज के नेताओं के साथ सीएम आवास पर बैठक की और साफ कर दिया कि सरकार अल्पसंख्यकों के कल्याण के लिए काम करेगी। साथ ही बैठक में एआईएमआईएम चीफ ओवैसी को लेकर भी नीतीश ने बहुत कुछ कहा। देखिए ये रिपोर्ट।
एआईएमआईएम चीफ Asaduddin Owaisi से सावधान रहने की जरूरत है। वो बीजेपी की बी टीम की तरह काम करते हैं। जहां बीजेपी को जरूरत होती है, वहां ओवैसी अपनी पार्टी के उम्मीदवार खड़ा कर देते हैं। ये दावा बिहार के सीएम Nitish Kumar ने सीएम आवास पर मुस्लिम समाज के नेताओं के साथ हुई बैठक में किया है। उन्होंने कहा कि वो आने वाले चुनावों में बीजेपी के कहने पर जगह जगह से उम्मीदवार उतारेंगे। उनका काम सिर्फ वोट काटकर बीजेपी को फायदा पहुंचाने का है। वो सिर्फ बीजेपी विरोधी वोट में सेंधमारी की कोशिश करेंगे। वो उन्हीं सीटों पर चुनाव लड़ेंगे जहां बीजेपी मुकाबले में होगी और इंडिया गठबंधन के सामने कमजोर स्थिति में होगी। इसलिए ओवैसी और उनकी पार्टी एआईएमआईएम से सावधान रहने की जरूरत है। Nitish Kumar ने कहा कि हमारी सरकार ने अल्पसंख्यकों के हक में हमेशा काम किया है। सरकार चाहे महागठबंधन में रहकर चलाई या फिर एनडीए में रहकर बिना दबाव में अल्पसंख्यकों के हक में योजनाएं बनाई। दरअसल 2 अक्टूबर को जारी बिहार की जनगणना रिपोर्ट में मुस्लिम आबादी 17.7% बताई गई है, जो EBC, OBC और दलितों के बाद सबसे ज्यादा है। और Nitish Kumar का मकसद बैठक के जरिए सरकार के कामों का संदेश मुस्लिम समाज तक पहुंचाने के अलावा ओवैसी को लेकर सावधान करने का भी था। दरअसल बिहार में मुसलमानों का बड़ा हिस्सा आरजेडी के साथ रहा है। इस बार Nitish Kumar के साथ आरजेडी है, लेकिन ओवैसी से जरूर नीतीश को परेशानी है। db live ki report.